हेलो गाईस कैसे हो बढ़िया तो गाईस आचुके इने वीडियो के साथ गाईस इस वीडियो में आपको मैं तीन प्रो टिप्स बताऊंगा जिसको आप यूज करके किसी भी बंदे को भाई इसली मार दोगे बंदा सोचे गा नी भाई किस तरफ से बंदे ने मारा मेरे को तो चलो गाईस पॉइंट नमर वन बताता हूँ पॉइंट नमर वन में कुछ नहीं है यार बिल्कुल सिंपल है एक कवर में रहो कवर में रहकर भाई सामने एन्ट मान लो कभी उसको left से पी करके मारो कभी right से पी करके मारो इसका advantage यह है एन्ट मी हमेशा आपकी exact location भी अपना ideas को लेगा तो आप कभी अगर वो right से मारेगा आपको और आप उतनी देर में left से उसको मार दोगे तो भाई इस चीज़ को यार 15 मिनट रोज के ट्रेनिंग रूम में आकर बिताओ यार अगर ये चीज़ सीख ली ना तो किसी भी बंदे को यार एजली किल कर दोगे आप बस यार पूरे 10 दिन ना आप 10 या 15 मिनट पूरे ट्रेनिंग रूम में आकर ये चीज़ सीखो अगर भाई अपने ये चीज़ सीख ली ना यार तो हर एक एनिमी को आप इसली किल कर दोगे आप देखो ये ग्रोजा मैं चला रहा हूँ और कभी लेट से मार रहा हूँ कभी राइट से मार रहा हूँ अगर मेरे सामने बंदा है तो यार मैं अगर इस तरह से मारूँ हूँ ना तो वो एक जगह पर अपना यार बंदा पागल हो जाएगा कभी ये इधर से मार रहा है कभी उधर से मार रहा है फ्रेंड्स अगर आपको ये पॉइंट अच्छा लगो तो यार लाइक सिब्सक्राइब कर देना और हाँ एक बात और बोलूँगा भाई जब भी बंदा ओपन में आता ना और आप उसको मारते हो तो भाई हमेशा क्राउच और शूट करा करो इससे क्या होगा वो बंदा आपके हैड पे एम लेगा और आप क्राउच कर लोगे तो आपके हैड पे एम उसका नहीं लगेगा तो आप इसली उस एनिमी को किल कर दोगे देखो ये जैसे ये सामने मेरे एनिमी है तो मैं क्राउच और शूट कर रहा हूँ और भाई बहुत जियाला लेस डेमेज आप लोगी उसका अगर आप क्राउच और शूट करोगे तो उसको भी ये चीज़ पता है वो भी सामने क्राउच और शूट ही कर रहा है मेरे साथ देखो वो बंदा भी बहुत चाला आक है यार क्राउच और शूट ही कर रहा है तो चलो गाईस अब हम अपने पॉइंट नमबर टू की तरफ जाते हैं तो गाईस पॉइंट नमबर टू पता क्या है जब भी भाई आप रश करते हो किसी भी घर में तो कई बंदे पता क्या है स्मोक फेक देते हैं तो उससे क्या है कि दिखना बंद होता है यार स्मोक में पता ही आपको कितना को दिखता होगा जब आपको कोई टीम में नौक होता है तो तब भी आप स्मोक करके उसको रिवाइव देते हैं ओपन में तो रिवाइव दे नहीं सकते भाई आज मैं बताऊंगा भी आई स्मोक में कैसे बंदों को मारना है तो चलो गाई इस पहले मैं ना थोड़ी सी स्मोक उठा लेता हूँ और घर पे चलके स्मोक फेकते हैं तो एक यहाँ फेकी दर्वाजे के सामने एक यहाँ और एक यहाँ एक तो स्मोग इधर फेग देता हूँ ताकि पूरा कमरा यार स्मोग से भर जाए तो guys अब देखना twist बंदे अंदर हैं आप रश करने जा रहे हो TPP लेकर ठीक है अंदर गए कुछ नहीं दिख रहा भाई कुछ भी नहीं दिख रहा और अगर एनमी सामने होगा तो आपको पेल देगा ठीक है अब भाई करना है FPP स्वाइप अब FPP स्वाइप का ये फाइदा है कि भाई आपको ना स्मोग में थोड़ा सोड़ा दिखना शुरू हो जाएगा मलकि आप अंताजा लगा लोगे भी एनमी मेरे सामने है या नहीं यह देखो मैं FPP से TPP जा रहा हूं TPP जा रहा हूं कुछ भी नहीं दिख रहा FPP है सब कुछ दिख रहा है भाई ये एडवांटेज होता है बंदे इसलिए स्मोग फेक देते हैं और वो भी बहुत सारे बंदे होते हैं भाई स्मोग फेक के वो भी FPP कर लेते हैं इसलिए क्योंकि भाई उनको भी पता होता है कि यार ओपन में तो भाई बंदों गमारना इसलिए नहीं है अगर एक दो स्क्वाडर रश कर दे इसलिए वो स्मोग फेक देते हैं तो गैस अगर यह पॉइंट अच्छा होगा तो यार लाइक कर देना और अब हम चलते हैं पॉइंट नमबर थी की तरफ गैस पॉइंट नमबर थी भी कुछ इसी तरह हैं मैं आपको बताऊंगा कि 7.62 वाली गन होती न सबी गन 5.56 एमो वाली गन से उनका डैमेंज थोड़ा ज्यादा होता है तो भाई मैं तो हमेशा 7 एमो वाली गन यूज़ करता हूँ तो अगर मुझे गरुज़ा मिल जाए ड्रॉप से या कोई और गन मिल जाए एमके 14 वगेरा तो भाई मैं एमफूर नहीं यूज़ करता हूँ क्योंकि भाई उनका डैमेंज थोड़ा सब ज्यादा होता है 5.56 वाली गन से आज वही बात करने वाले हम कि MK14 भाई कुछ लोग बोलेंगे भाई वो जो सनाइपर है उसे कैसे यूज़ कर सकते हैं भाई वो सनाइपर भी है और AR का काम भी करती है क्योंकि वो सिंगल चॉट पे भी हम उसे चला सकते हैं और आटो पे भी उसे चला सकते हैं गाईस पॉइंट नमबर थ्री मैंने इसी गन पे बनाया है आपको इसका डे में बताऊंगा और बताऊंगा कि यूज़ करनी चाहिए या नहीं यूज़ करनी चाहिए तो चलो पहले पिक अप कर लेते हैं MK14 चलो अटेश्मेंट्स कंपंसेटर तो लगा हुआ है ओ सॉरी कंपंसेटर लगा हुआ है एकस्टेंड प्लस कुइक ड्रा लगा हुआ है चीक पैड रहता था वह हमने लगा लिया तो चलो गाईस अब इसका रोग रिकोईल देखो थोड़ा सा रिकोईल कितना है रैड डॉ बहुत ज्यादा है यह स्वाइप बहुत कर लेती है यह देखो भाई 20 बुलेट्स में पूरी बग्की फूट गई तो और क्या चाहिए भाई जब भी ड्रॉप में आए भाई छोड़ना मत कभी वी गन को यह देखो हीमा भी गई जो विकेंडी में आई थी नहीं गाड़ी मिराडो की तरफ गर के देते हैं और मिराडो भी गई अब बारी है युएस की युएस की थोड़ी पावर ज्यादा होती है क्यूंकि यह सबसे बड़ीया गाड़ी है तो इस पे कितने बुलेट्स लगे हैं 32 बुलेट्स लगे हैं गाईस ओनली 32 बुलेट्स और यह फूर जाती है देखो अब बारी है डासिया की डासिया पर चेक करते हैं भाई डासिया भी थोड़ी सी रहागी बस दो तिन गोली की यह देखो एक मिनट यह देखो फूट गी भाई इससे आपने अंदासा लगाई लिया होगा कि भाई एम के वोटीन कितनी अच्छी गन्न है भा के फोटीन उससे भी स्यादा अच्छी गन्न है तो भाई जब भी ड्रॉप में आए ना तो पिक अप कर लेना और गाईस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना तुमारे भाई का चैनल है तो कुछ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ धमा के दर करते हुए तो चलो गाईस हम चलते हैं तो बाई